नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Exam Gurooji के मंथली करंट अफेयर पे। और यहाँ पर हम मध्य प्रदेश का जो जुलाई का करंट अफेयर है वो देखेंगे, क्योंकि आपका क्या कहते हैं अभी एग्जाम के बाद 19 जून के बाद हमने जो करंट अफेयर आपको कराया था वो उधर पूरा करा दिया था जून तक का, ठीक है। और यहाँ पर हम जुलाई के करंट अफेयर देखेंगे। आपको मालूम है कि अभी हमारे मध्य प्रदेश में पंचायती राज के इलेक्शन चल रहे थे, जिसकी वजह से बहुत सारी जो योजनाएं होती हैं, घोषणाएं होती हैं, सरकार के कार्यक्रम होते हैं, उनमें एक तरह से आचार संहिता लगी होती है, तो सरकारें कुछ नया कार्यक्रम या नई योजनाएं नहीं लागू करती या उनकी घोषणा नहीं करती, ठीक है, जिसकी वजह से करंट अफेयर भी क्या होते हैं, बहुत कम होते हैं। और हमने इस वजह से करंट अफेयर बनाए भी नहीं। और इक्कीस जुलाई के आसपास अपने यहाँ इलेक्शन का रिजल्ट आया है, इक्कीस से बाईस जुलाई के बीच में, ठीक है। तो अब वहाँ से जो करंट अफेयर आए वो हम पूरा कवर करेंगे और गवर्नमेंट भी थोड़ा सा एक्टिव है, तो अब धीरे धीरे क्या होगा कि जो हमारे वीकली करंट अफेयर चल रहे थे वो भी रेगुलर हो जाएंगे। अभी आपके क्या कहते हैं एग्ज़ाम होने वाले हैं जो मध्य प्रदेश में आपका पटवारी का भी एग्ज़ाम चल रहा है, निरीक्षक का भी चल रहा है, ठीक है, और जेल प्रहरी के एग्ज़ाम भी लगे हुए, तो vyapam के लगभग बहुत सारे एग्ज़ाम हैं। और पीएससी में भी मेडिकल के और छोटे छोटे एग्ज़ाम्स जो आ रहे हैं, तो उनमें आप पिछले जो अभी भी एग्ज़ाम हुए हैं, चाहे वो पीएससी में हुए हों या बाकी के एग्ज़ाम्स हुए हों, आप पेपर उठा करके देखो। अभी आप डेंटिस्ट का पेपर है और इसका डेंटल सर्जन का एग्ज़ाम हुआ है, फॉरेस्ट का एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है, इसके बाद मेडिकल के दो तीन एग्ज़ाम हुए हैं और इंजीनियरिंग के चार पांच सेक्टर के एग्ज़ाम हुए हैं, ऑटोमोबाइल और सिविल इंजीनियरिंग के। आप ये सारे पेपर एक बार उठा करके देखिए, आपको करंट अफेयर के वहाँ पे आठ से नौ क्वेश्चंस मिलेंगे फिफ्टी क्वेश्चंस में से, और वो लगभग क्वेश्चन आपके मध्य प्रदेश के योजनाओं से या जो भी करंट एक्टिविटीज़ हुई थी उनसे जुड़े हुए हैं। तो करंट अफेयर बहुत महत्वपूर्ण रहता है और मंथली करंट अफेयर है, और इसकी पीडीएफ हम आपको Telegram चैनल पे Exam Gurooji के डाल देंगे, आप वहां से उसको डाउनलोड कर लेंगे। तो ज़्यादा समय न लेते हुए हम शुरुआत करते हैं। और यदि आप mppsc की आप तैयारी कर रहे हैं और सीरियस है उसको लेकर के, अभी आपके पास काफ़ी समय है। मध्य प्रदेश पीएससी की सोलह अगस्त से रेगुलर सुनवाई भी है और ये अंतिम सुनवाई है। हमें आशा है कि जो भी चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। तो जो हमारे एग्जाम उन्नीस से लेकर के इधर तक के रुके हुए हैं वो सारे एग्जाम हमारे रेगुलर हो जाएंगे। और आप विश्वास करो, जिस दिन कोर्ट का डिसीजन आएगा उसके पास आपके लिए हर एग्जाम के लिए पंद्रह से बीस दिन से ज़्यादा किसी भी एग्जाम को वो आपको टाइम नहीं देने वाला। आज आप मान के चलो पंद्रह अगस्त सोलह अगस्त से जो सुनवाई शुरू हो रही है, सोलह अगस्त से रेगुलर सुनवाई शुरू हो रही है और वो अंतिम सुनवाई कोर्ट का कहना है। यदि उन्होंने एक सितंबर को या दो सितंबर को भी अपना वर्डिक्ट कर दिया कि हाँ हम ये नियम ये सही है गलत है, जो भी किया वर्डिक्ट आ गया, तो आपके पास दो महीने के लिए मेंस बचेगा। उसके बाद तुरंत दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन आ जाएगा, सारे एग्जाम रेगुलर हो जाएंगे। आपके पास अभी भी आप देख लो कि जो एग्जाम हो रहे हैं पीसीएस के, अभी कुछ एग्जाम्स आए हैं उनमें एक एक महीने का टाइम दे रहा है वो, तो आपको एक महीने से ज़्यादा पंद्रह दिन ज़्यादा टाइम नहीं मिलना है।
तो उसका सबसे सही उपाय है कि ये एक समय है, बहुत ही अच्छा टाइम है, आप इसको पढ़ाई में व्यतीत करिए। सेल्फ मोटिवेशन हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है, बिना उसके कुछ नहीं होने वाला। यदि आप सेल्फ मोटिवेटेड नहीं हो तो आपको गवर्नमेंट सेक्टर के एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। आप, आप अदर जगह पे ट्राई कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जरूर, यदि आपको लगता है कि हाँ हमें तैयारी करनी है तो Exam Gurooji के जो ये मटेरियल है मेंस के मुख्य परीक्षा के, ये आपको उपलब्ध है। आप Exam Gurooji के ऐप के प्ले स्टोर से इसको अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ से आपको मिल जाएंगे। 33 बुकलेट है और इसमें साथ में आपको डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, जो आप नोट्स पढ़ोगे उसके साथ आपको topic wise daily answer writing practice मिलेगी, उसमें वीडियोस रहेंगे, क्वेश्चन पेपर रहेगा, आपको खुद से प्रैक्टिस करनी है, वीडियो लेक्चर में देखना है कि आपके आंसर सही हैं या गलत हैं, आपने किस प्रकार से उसको सॉल्व किया था, कैसे करना था। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। जो हमारे पुराने छात्र जिन्होंने हमारे कुछ परचेज किया उनको सत्ताईस सौ निन्यानवे में है, बाकी को लोगों के लिए दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे में है। लेकिन जो छात्र या जो स्टूडेंट्स ऐसा चाहते हैं कि हमें खुद से आंसर लिख करके कॉपी चेक करानी, डीएपी में कॉपी नहीं चेक होती, इस वाली टेस्ट सीरीज में आपकी कॉपी भी चेक होती है और इसका यूट्यूब पे live test discussion Yogesh Gautam sir आपके ले रहे हैं। तो इसमें पूरी बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज है। आप जो कोई भी यदि उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इससे जुड़ी हुई किसी भी जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए ये जो नंबर है दो, इनमें कॉल करें, व्हाट्सअप करें, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। आगे की तरफ बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं हमारे इस मंथ के पहले क्वेश्चन से। माधव विज्ञान महाविद्यालय, ठीक है, जिसे हाल ही में नैक से, एनएसी से सर्वोच्च ए प्लस प्लस ग्रेड मिला है, ठीक है, ये देश का पहला है जो कि जो कि महाविद्यालय है, ठीक है। तो निम्न में से किस शहर में है? इंदौर में है, उज्जैन में है, ग्वालियर में है या जबलपुर में है? तो इसका जो सही उत्तर होगा जबलपुर होगा। इसके बारे में हम डिटेल देख लेते हैं। आपने पढ़ा होगा जो उज्जैन में माधव विज्ञान महाविद्यालय है, ठीक है, इसको नैक, नैक जो होती है जितने भी हमारे विश्वविद्यालय महाविद्यालय होते हैं उनका मूल्यांकन करती है और उनको ग्रेडिंग देती है, A grade, B grade, C grade, A plus plus grade, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, उसकी एक महत्व काफ़ी बढ़ता है, वहाँ पे सारी सुविधाएं देखी जाती हैं, बच्चों जो भी स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ रहे हैं उनके लिए किस प्रकार की सुविधाएं हैं, खेलने की, कूदने की, पढ़ाई की, लिखाई की, वहाँ पे प्रोफेसर्स की कितने हैं, टीचर्स कितने हैं, उनकी अटेंडेंस कैसी है स्टूडेंट्स के लिए, बाकी एक्टिविटीज़ कैसी होती हैं, जो रेगुलर प्रोग्राम होते हैं वहाँ पे हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, सिलेबस टाइम पे हो रहा है। बहुत सारे नैक ने अपना एक मूल्यांकन करने का तरीका बना रखा है, उसके आधार पर करती है। और इससे क्या होता है कि कॉलेज के लिए एक उपलब्धि होती है और ये हमारे लिए भी उपलब्धि है कि हमारे उज्जैन का जो माधव विज्ञान महाविद्यालय है प्रदेश में national assessment and accreditation council यानी नैक के माध्यम से ग्रेड ए प्लस प्लस अंक इसको प्राप्त हुआ और देश का यह पहला शासकीय महाविद्यालय बन गया है। अभी तक क्या होता था, विश्वविद्यालय का होता था, शासकीय महाविद्यालय में अभी तक किसी को भी ए प्लस प्लस का ग्रेड नहीं मिला है। तो ये पहला महाविद्यालय जिसे ए प्लस प्लस मिला है, इसलिए थोड़ा सा महत्वपूर्ण हो जाता है, इसे आपको याद रखना। आप इसमें जो प्रश्न बन सकते हैं आपके, एक तो महा माधव विज्ञान महाविद्यालय कहाँ पे है, या मध्य प्रदेश के किस महाविद्यालय को अभी हाल ही में ए प्लस प्लस का ग्रेड मिला है जो कि देश का पहला है, या आपसे पूछ सकता है कि कौन सा ग्रेड मिला है। ठीक है, तो तीन से चार प्रश्न इससे बन सकते हैं। पूरे देश में यदि बात करी जाए तो 28 महाविद्यालय थे इस श्रेणी में जिसमें से इसे मिला है। बाकी के सभी जो है निजी महाविद्यालय हैं, ये शासकीय पहला महाविद्यालय है, आप ये याद रखना, प्राइवेट नहीं है। और इसको जो प्राप्त हुआ, जो मार्क प्राप्त हुआ three point five eight C G P A प्राप्त हुआ है। और जितने भी हमारे शासकीय महाविद्यालय उसमें उच्चतम है, उच्चतम है तभी बनेगा। और यदि पूछा जाएगा उच्च शिक्षा मंत्री मध्य प्रदेश के कौन है, तो डॉक्टर मोहन यादव हैं, ये भी उज्जैन के ही हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक दो है, मध्य प्रदेश अकादमी की एक खिलाड़ी है रूबीना फ्रांसिस। ठीक है, रूबीना फ्रांसिस ये किस खेल से संबंधित है? अभी हाल ही में इन्होंने पदक भी जीता है, तो आपको बताना है शूटिंग से है, हॉकी से है, मलखम से है, तीरंदाज से। हमने रेगुलर करंट अफेयर आपको कराया था आपके पीएससी के एग्जाम्स के पहले, और मुझे आशा है और विश्वास भी है कि आप लोगों ने देखा होगा उसको, तो आपको काफ़ी सारे प्रश्न, लगभग प्रश्न करंट अफेयर के हमारे वहीं से आए थे मध्य प्रदेश के। और जो क्वेश्चन आए तो उसको कराते वक्त भी हिंट किया था कि आपको कौन सी चीज़ पे ध्यान देना है। वहाँ पे भी हमने बताया था कि हो सकता है खिलाड़ी किस खेल से संबंधित आपसे पूछ ले, एमपी का ये नेचर रहा है, पूछने का तरीका रहा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे बताना ये जो रूबीना फ्रांसिस है ये किस खेल से संबंधित है, शूटिंग से, हॉकी से, मलखम से या तीरंदाज से। तो इसका सही उत्तर होगा शूटिंग से। इनके बारे में हम डिटेल देख लेते हैं। और ये खिलाड़ी हैं हमारे मध्य प्रदेश की रूबीना फ्रांसिस, ठीक है, और ये पैरालंपिक खिलाड़ी हैं। अभी हाल ही में क्या हुआ है कि इन्होंने जो म्यूनिख में, जर्मनी में world shooting para sports world cup चल रहा है, ठीक है, वहां पे इन्होंने मिक्स टीम में 10 मीटर के जो एयर पिस्टल होता है शूटिंग में, वहां पे इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, और ये जो रहने वाली हैं ये जबलपुर की रहने वाली हैं और विश्व कप में इनका ये तीसरा स्वर्ण है, आप इनको याद रखेंगे, रूबीना फ्रांसिस। ठीक है, इन्होंने जर्मनी में म्यूनिख में गोल्ड जीता है। और बात करी जाए तो इसके पहले भी इन्होंने जीता, ये पैरा शूटर है। ठीक है, और मध्य प्रदेश जो हमारी एकेडमी है वहां पे ये प्रिपरेशन कर रही है वहां से। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। मध्य प्रदेश एकेडमी के ही खिलाड़ी हैं ईश्वर प्रताप सिंह, ये किस खेल से संबंधित है? तीरंदाज से, हॉकी से, मलखम से या शूटिंग से? ये लगातार खबरों में बने रहते हैं ऐश्वर्य, और काफी सारे पदक जीत चुके हैं और हमें आशा है कि आने वाले समय में ये बहुत ही बड़ी बड़ी उपलब्धियां हमारे प्रदेश के लिए लेकर के आएंगे। तो इसका सही उत्तर होगा शूटिंग। ठीक है, ये है ऐश्वर्य प्रताप सिंह और ये राइफल के जो थ्री जी पोजीशन मेन में मध्य प्रदेश राज्य के शूटिंग अकादमी खिलाड़ी हैं। इन्होंने विश्व रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक जीता है और ये बहुत बड़ा कीर्तिमान है। इन्होंने ठीक है, तो ये अभी क्या हुआ है कि ऐश्वर्य प्रताप तो, तोमर जो है दक्षिण कोरिया में आईएसएफ विश्व कप में 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन इवेंट में राइफल में शूटिंग में इन्होंने क्या हासिल किया है, गोल्ड मेडल हासिल किया है। ठीक है, 21 वर्षीय हैं और इसके पहले भी ये लगातार जीत चुके हैं। इन्होंने जो हराया वो हंगरी के जकान फेकलर हैं, इनको हराया है। यह इनका दूसरा विश्व कप स्वर्ण पदक है आईएसएफ के। ठीक है, और ये रहने वाले खरगोन के हैं। ठीक है, इनका ये इसके पहले टोक्यो ओलंपिक में भी भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। और इनका जो रहने वाले हैं ये कहाँ के रहने वाले हैं, खरगोन के। तो ऐश्वर्य का आपको नाम याद रखना है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। प्रदेश की पहली जीपीएफ अदालत, जीपीएफ अदालत कहाँ, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? सागर में किया गया था, ग्वालियर में किया गया था, जबलपुर में किया गया था या भोपाल में किया गया था? तो इसका सही उत्तर होगा जबलपुर में किया गया था। एक्चुअली में ये जीपीएफ अदालत जिस प्रकार से अपने कुटुंब न्यायालय या लोक अदालत वगैरह लगती, इस, इसी प्रकार से प्रदेश में पहली बार एक जीपीएफ अदालत लगी थी और इसका जो आयोजन हुआ था वो 21 जुलाई को हुआ था जबलपुर में। हमारा हाईकोर्ट भी मध्य प्रदेश का कहाँ पे है, जबलपुर में। ठीक है, जीपीएफ अदालत में होना क्या था, जो हमारे जीपीएफ होता है, ठीक है, जो भविष्य निधि होती है, शासकीय कर्मचारियों की जमा होती है वहाँ पे, तो वह उनकी कुछ समस्याएं जुड़ी हुई रहती है, किसी का टाइम से निकलता, किसी का नहीं निकलता, किसी का ज़्यादा जीपीएफ कट जाता है, बहुत सारी प्रॉब्लम रहती है। तो उसके लिए क्या हुआ था कि जो हमारे यहाँ का लेखा महालेखाकार है, इसका जो कार्यालय कहाँ पे है, आप मुझे कमेंट करके बताएं कि मध्य प्रदेश का जो प्रधान महालेखाकार कार्यालय है वो कहाँ पे है मध्य प्रदेश में। तो उस, उन्होंने क्या हुआ था, एक जीपीएफ अदालत लगाई थी जबलपुर में और इसका आयोजन पहली बार किया गया था और इसकी जो दूसरी अदालत लगी थी वो ग्वालियर में लगी थी। ठीक है, तो इसके बाद लगी थी ग्वालियर में। और तो वहाँ पे क्या हुआ कि इनकी जो भी समस्याएं थी उसका समाधान किया गया। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक पांच है, देश में ए हेल्प एक प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया गया है, पूरे देश में चालू किया गया ए हेल्प प्रशिक्षण कार्यक्रम। ये मध्य मध्य प्रदेश से इसकी शुरुआत हुई है और मध्य प्रदेश के किस शहर से इसकी शुरुआत हुई? इंदौर से हुई है, ग्वालियर से हुई है, जबलपुर से हुई है या भोपाल से हुई है? आपको इसका सही आंसर बताना है तो मैं बता देता हूं, वो है भोपाल से हुई है। आप देख लेते हैं ये है क्या एक्चुअली में, क्या है जो इसका नाम रखा गया है ए हेल्प, ये पशु सखी प्रशिक्षण एक प्रोग्राम है। अब भोपाल से ये शुरू हुआ है और पूरे देश में इस प्रोग्राम को चालू किया गया है। इस प्रोग्राम को लागू करने वाले जो मंत्रालय हैं वो है केंद्रीय, एक तो ग्रामीण विकास मंत्रालय आपका आएगा, ठीक है, दूसरा आएगा आपका मत्स्य पशुपालन एवं डेयरी मंत्रालय। ठीक है, पहले मत्स्य पालन अलग था लेकिन पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ये तीनों को एक कर दिया गया। इसकी शुरुआत 23 जुलाई से भोपाल से हुई है। ठीक है, इस कार्यक्रम में होना क्या है कि इसमें जो हमारे यहाँ महिलाएं होती हैं उनको पशु सखी के रूप में, ठीक है, उनको पशुपालन की जो गतिविधियां होती हैं, इसका पूरा नाम क्या है? Accelerated agent for health of extension of livestock production. तो उनको क्या किया जाएगा? प्रशिक्षित किया जाएगा। जिस प्रकार से अपने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता होते हैं उसी प्रकार से ए हेल्प एक समुदाय आधारित महिला कार्यकर्ता होंगी जो पशु चिकित्सकों के जो हमारे यहाँ से क्या कहते हैं डॉक्टर्स होते हैं, जो इसके पोल्ट्री डॉक्टर होते हैं, वेटनरी सर्जन वगैरह होते हैं, वो इनको ट्रेंड करेंगे। और उनको क्या होगा कि ये जो पशुओं की जो टैगिंग होती है, ठीक है, ऋण वगैरह लेना है, उसको आवेदन करना है, बहुत सारे जो कार्य होते हैं वो इनको ट्रेन किया जाएगा ताकि उनका कार्यभार क्या होगा, इनके पास आएगा और एक रोजगार सृजन भी होगा। तो ये पशु सखी प्रशिक्षण कार्यक्रम है, ठीक है। इसके बारे में डिटेल वीडियो जो रहेगा Exam Gurooji में आपको जल्द ही मिलने वाला है। एक अच्छा कार्यक्रम है और मध्य प्रदेश से इसकी शुरुआत हुई है भोपाल से। ये पशुओं पशु सखी, आप समझ रहे हो एक सखी है और पशु है, तो उसके बारे में उन्हें जानकारी होगी। आप यहाँ पे देख रहे हो एक महिला है कान पे टैगिंग कर रही है पशु जनगणना में, तो इसी प्रकार से कार्य किए जाएंगे, वो उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, वो ये करेंगे, ठीक है। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक हमारा छह है, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला देश का पहला हर घर जिला सर्टिफाइड है? ठीक है, हर घर जहां पर जल पहुंचा है, लगातार खबरों में बना रहा है, आपको याद हो जाना चाहिए, इंदौर, खंडवा, बुरहानपुर या बालाघाट। तो इसका सही उत्तर होगा बुरहानपुर। और ये लगातार पिछले चार पांच महीने से खबरों में है, देश का पहला हर घर जल सर्टिफाइड है, प्रधानमंत्री ने बाकायदे इसको सर्टिफिकेट दिया है। या इस जिले के लगभग जो दो सौ चौवन गांव हैं, सभी जगहों पे ये जो पीने वाला पाइपलाइन के थ्रू जल है वो पहुंचा दिया गया है। वहां पे पीने वाला जल उन्हें उपलब्ध है और लगभग इसके कितने लाख परिवार, इक्यावन लाख परिवार इससे क्या होंगे, लाभान्वित होंगे। मुख्य परीक्षा के लिए भी अच्छा कंटेंट है और ये देश का पहला जिला है जिसको सर्टिफिकेट मिला है कि यहाँ पे हर घर में जल पहुंचा दिया गया है, ठीक है। और इसके बारे में डिटेल मैंने आपको बता दी, दो सौ चौवन गांव को मिला है, हर घर जल इसका क्या हुए, प्रमाणित हुए। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। मध्य प्रदेश की पहली यूथ महापंचायत का आयोजन किया गया था और ये आयोजन बहुत ही ज्यादा अभी खबरों में बना रहा है। चुनाव के बाद एक यही पंचायत थी जिसका सबसे ज्यादा खबरों में बनी रही है, बाकी की तो पंचायतें थी अपने अपने गांव में, लेकिन एक ये पंचायत थी जो पूरे प्रदेश में खबरों में थी। तो आपको ये बताना है कि इसका आयोजन कब हुआ था। 21 से 25 जुलाई हुआ था, 23 से 24 जुलाई हुआ था, 20 से 24 जुलाई हुआ था या 22 से 24 जुलाई किया गया था। तो इसका सही उत्तर होगा 23 से 24 जुलाई को इसका आयोजन किया गया था। यूथ महापंचायत क्यों नाम रखा गया था, आपको यहाँ से इसकी जानकारी मिल जाएगी। एक्चुअली में क्या हुआ था, जो हमारे शहीद चंद्रशेखर आजाद हैं, इनकी 116वीं जयंती पर राज्य स्तरीय एक यूथ महापंचायत का आयोजन किया गया था 23 से 24 जुलाई 2022 में, ठीक है। और इसका जो आयोजन था वो वैसे बेसिकली रविंद्र भवन के जो कन्वेंशन हॉल है वहां पे किया गया था। यहाँ पे युवाओं को बुलाया गया था, बहुत सारे छोटे छोटे प्रोग्राम्स थे और कुछ विशिष्ट अतिथि वगैरह आए हुए थे जो कि प्रेरित करने वाले थे। तो वहाँ पे स्टूडेंट्स को क्या किया जा रहा था कि अलग अलग कैटेगरी के वहाँ पे प्रोग्राम थे, उस पर उनके भाषण वगैरह थे और गाइड किया जा रहा था, ठीक है।
और बाइक रैली वगैरह भी इस पे निकली थी। और इस दिन क्या हुआ था, पूरे प्रदेश में इसका पंचायत का आयोजन किया गया था। और एनसीसी और राष्ट्रीय सेवा योजना के जो कैडेट्स होते हैं, उन कैडेट से कई विद्यार्थियों को, लगभग छः छः युवाओं को उस पंचायत के जो भोपाल का प्रोग्राम था वहां के लिए उनको सम्मिलित किया गया था। ठीक है, अब इसमें क्या क्या हुआ है तो आपको याद नहीं रखना है, लेकिन यदि आपके मुख्य परीक्षा में आता है तो आपको ये काम आ सकता है कि इसमें पर्यावरण और युवा, नेक्स्ट जनरेशन, स्टार्टअप्स, मेरा एमपी मेरा गौरव, सामाजिक विकास, ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट चूज किए गए थे, उनमें व्याख्यान थे, उसके विषय विशेषज्ञ बुलाए गए थे। ठीक है, उन सभी विषयों पर युवाओं ने और जो हमारे अतिथि थे उन लोगों ने अपने अपने भाषण दिए थे। बात करी जाए चंद्रशेखर आजाद की, तो इनका जन्म भावरा गांव में हुआ था, जो उस समय पे उस गांव का नाम था। वर्तमान में उसका नाम क्या कर दिया गया है, चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है। और ये आता किस जिले में है, अलीराजपुर जिले में है। तेईस जुलाई 1906 में इनका जन्म हुआ था। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है सिक्सटी एट्थ नेशनल जो फिल्म अवार्ड मिले हैं 2020 के, इसमें किस राज्य को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड दिया गया है? एमपी, राजस्थान, पंजाब या गुजरात? इसका सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड दिया गया है और ये मध्य प्रदेश को दूसरी बार मिला है। ठीक है, अड़सठवें इसमें 2017 में भी इसको मिल चुका था। हमारे यहाँ नई नई जो फिल्में हैं या जो फिल्मों की शूटिंग है उसके लिए क्या कहते हैं स्पेस प्रोवाइड किया जा रहा है, गवर्नमेंट भी उसकी हेल्प कर रही है। ठीक है, इस कैटेगरी में क्या हुआ था, तेरह राज्यों ने सहभागिता की थी, जिसमें से मध्य प्रदेश को ये मिला है। इसके अलावा एक चीज और मिली है, एक उपलब्धि की जो नॉन फीचर फिल्म कैटेगरी होती है उसमें बेस्ट एथनोग्राफिक फिल्म का अवार्ड हमारे यहाँ मांडल के बोल को दिया गया है। ठीक है, और ये क्या है, ये ट्राइबल म्यूजियम द्वारा बनाया गया, जो मध्य प्रदेश का ट्राइबल म्यूजियम है उसमें एक श्री राजेंद्र जांगले हैं, इनके द्वारा इस फिल्म का निर्देशन किया गया था और यह बैगा जनजाति के जीवन पर, उनके ग्रामीण परिवेशों पर आधारित है। तो यहाँ पे आपका एक प्रश्न ये बन सकता है कि एक तो मांडल के बोल निम्न में से कौन सी फिल्म है जिसे आ, क्या कहते हैं बेस्ट एथनोग्राफिक अवार्ड मिला है, या इसके डायरेक्टर कौन है, तो आपको याद रखना राजेंद्र जांगले हैं। या बात करी जाए तो किस जनजाति के जीवन और उनके ग्रामीण परिवेश पे फिल्म बनी है, तो यह बैगा जनजाति के जीवन और उनके ग्रामीण परिवेश पे प्रदर्शित करती है। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक नौ है, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स जो भी हाल ही में जारी किया गया है, इसमें मध्य प्रदेश किस स्थान पे है? यानी हमारा जो मध्य प्रदेश है इनोवेशन के मामले में किस स्थान पर है, तो तेईसवें स्थान पे, तेरहवें पे, बारहवें पे या नौवें पे? तो इसका सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश थर्टींथ नंबर पे है। डिटेल देख लेते हैं इसके बाद। ये नीति आयोग के द्वारा जारी की जाती है, आपको ये मालूम है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स। ठीक है, ये अभी जुलाई 21 जुलाई 2022 को जारी की गई। इसके उपाध्यक्ष जो है सुमन बेरी, इनके द्वारा इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 जारी किया गया है। तो 17 प्रमुख राज्यों की श्रेणी में मध्य प्रदेश को तेरहवां स्थान मिला है। ठीक है, और इसके अलावा क्या है कि जो बाकी के इसमें अलग अलग कैटेगरी थी, एक तो प्रमुख राज्य, पूर्वोत्तर पहाड़ी राज्य, केंद्र शासित राज्य, इन्हें अलग अलग श्रेणियों में बांटा गया था। बात करी जाए शीर्ष स्थान पे कौन था, तो कर्नाटक है जो कि टॉप पे है, उसके बाद तेलंगाना का स्थान है, हरियाणा तीसरे स्थान पर है।
छत्तीसगढ़ सबसे निचले स्थान पे, सत्रहवें स्थान पे था इसमें, ठीक है। बात करी जाए सत्रह प्रमुख राज्यों में तो मध्य प्रदेश को चौहत्तर अंक मिले हैं और ये तेरहवें स्थान पे, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, खनिज विकास में सक्रिय योगदान के लिए मध्य प्रदेश को कुल कितनी राशि का पुरस्कार मिला है? अभी हाल ही में क्या हुआ, खनिज विकास के योगदान के लिए मध्य प्रदेश को पुरस्कृत किया गया, तो जो कुल राशि है वो कितने की थी? ग्यारह करोड़, सत्रह करोड़, दो करोड़ और सात करोड़। तो इसका सही उत्तर होगा सात करोड़। ये प्रश्न कई प्रकार से बन सकता था, लेकिन हमने क्या उसको सात करोड़ पे बनाया है, vyapam का कोई भरोसा नहीं है वो क्या पूछ ले, तो आप याद रखना सात करोड़ का मिला है क्योंकि सरकार ने भी इसको काफी हाईलाइट किया। तो जो खनिज विकास हमारे यहाँ का मंत्रालय है उसको ये पुरस्कार दिया क्यों गया है? तो जो छठा नेशनल कॉन्क्लेव हुआ था अभी मध्य प्रदेश को दो श्रेणी में प्रथम पुरस्कार मिला है, बाकी में भी अवार्ड मिला है, ठीक है। ये केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो मध्य प्रदेश को क्या हुआ है, जो उत्खनन, नीलामी और खानों के संचालन के पहल करने में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों में प्रथम श्रेणी का पुरस्कार मिला। किसमें मिला? उत्खनन में, नीलामी में और खानों के संचालन में, ठीक है। ये अवैध उत्खनन की बात नहीं हो रही है, ये जो सरकारी उत्खनन होता है और नीलामी होती है उसकी बात हो रही है, तो उसमें मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान मिला है, ठीक है। वहीं इसके अलावा क्या हुआ है, संचालन में पहल करने के लिए इस इन श्रेणियों में मध्य प्रदेश को दूसरे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इन पुरस्कारों में क्या होता है, अलग अलग राशि मिलती है, ठीक है। खदानों के सफल नीलामी के लिए प्रोत्साहन के लिए भी पुरस्कार मिला है। तो अब क्या होता है कि जब इनमें अलग अलग पुरस्कार मिले हैं तो हमारे मध्य प्रदेश को दो दो करोड़ के पुरस्कार मिले हैं, तीन पुरस्कार मिले हैं और एक एक करोड़ का मिला है, तो टोटल मिला करके सात करोड़ हो जाते हैं। बात करें जाए मध्य प्रदेश के खनिज एवं श्रम मंत्री कौन है, तो ब्रजेंद्र प्रताप सिंह है, उन्होंने ही ये पुरस्कार ग्रहण किया था, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं, बात करेंगे हम ग्यारहवें प्रश्न की। मध्य प्रदेश सरकार ने प्रदेश के उत्कृष्ट अधिकारियों कर्मचारियों को रुस्तम जी अवार्ड फिर से शुरू देने करने मतलब प्रदान करने का निर्णय किया है। ये पंद्रह अगस्त के दिन दिया जाता है। यह किस विभाग के कर्मचारियों को दिया जाता है आपको ये बताना। यह फिर से शुरू हो रहा है, बीच में बंद हो गया था, तो ये किस विभाग के कर्मचारियों को दिया जाता? उच्च शिक्षा, आयकर, स्वास्थ्य या पुलिस। तो इसका सही उत्तर होगा पुलिस का। हालांकि जिन्होंने ध्यान से देखा होगा, पहले गलती से आंसर लग गया था, आप देख लिए होगे। तो रुस्तम जी अवार्ड किस विभाग को दिया जाता है? पुलिस विभाग को दिया जाता है, गृह मंत्रालय के द्वारा। डिटेल देख लेते हैं। तो जो राज्य सरकार के द्वारा एक तो ये पुरस्कार दिया जाता है और ये पुलिस विभाग में जो उत्कृष्ट अधिकारी कर्मचारी होते हैं उनको प्रदान किया जाता है, ठीक है। अब क्या होगा, इसमें संख्या कितने लोगों को मिलेगा, तो ये इकसठ पुलिसकर्मियों, इकसठ पुलिसकर्मी को ये तीन श्रेणी में ये अवार्ड दिया जाएगा, ठीक है। राशि क्या रहेगी, पचास हजार रुपए से लेकर के पांच लाख रुपए तक के अवार्ड रहते हैं। अब क्या होता है, अलग अलग जो गतिविधियां होती है जिसमें पुलिस सामना करती है, एक तो नक्सल विरोधी अभियान हो गए, आतंक विरोधी गतिविधियां हो गई, सांप्रदायिक तनाव हो गए, कानून व्यवस्था की गंभीर परिस्थितियां हुई, इनमें जो पुलिस विभाग के अधिकारी या कर्मचारी अच्छा प्रदर्शन करते हैं, उत्कृष्ट कार्य करते हैं, उनको रुस्तम जी पुरस्कार दिया जाता है। तो पुरस्कार में एक होता है परम विशिष्ट श्रेणी पुरस्कार, ठीक है, इसमें पांच पुरस्कार होते हैं, ये पांच पांच लाख रुपए के होते हैं।
अपने यहाँ के एग्जाम में मध्य प्रदेश के मैक्सिमम में पुरस्कार की राशि पूछ लेता है। आप थोड़ा सा ये याद रखोगे, जो परम विशिष्ट होता है पाँच पाँच का लाख का होगा, अति विशिष्ट के छह पुरस्कार दो दो लाख के होंगे, जो विशिष्ट श्रेणी वाले होंगे पचास हजार रुपए के पुरस्कार होंगे। टोटल सिक्सटी वन दिए जाते हैं, तीन श्रेणी में दिए जाते हैं। एक पांच लाख का होता है, एक दो लाख का होता है और एक पचास हजार का होता है, ठीक है। परम विशिष्ट होता है, अति विशिष्ट होता है, विशिष्ट होता है। विशिष्ट, अति विशिष्ट और परम विशिष्ट आपको ऐसे याद हो जाएंगे, ठीक है। और ये किन की याद में दिया जाता है? रुस्तम जी के में दिया जाता है। रुस्तम जी का हमारे मध्य प्रदेश में काफी योगदान था और उन्होंने बी एस वो बी एस एफ का जो उस बी एस एफ का संघ बनाया गया था, हमारे जो बॉर्डर फोर्स है उसके उनका योगदान था, उसके वो जनक कहे जाते हैं या उसके फादर कहे जाते हैं, ठीक है। और रुस्तम जी पुलिस में जो ट्रेनिंग होती है वो रुस्तम जी के नाम से ही संस्थान है, वहाँ पे ट्रेनिंग की जाती है इंदौर वाले में, ठीक है। अब इसके अंतर्गत तीन श्रेणियां मैंने आपको बता दी। इसके बारे में पूरा डिटेल वीडियो आपको Exam Gurooji में अगले एक से दो दिन के अंदर मिलने वाला है। आप वहां पे इस वीडियो को जरूर देखना ताकि आपको आने वाले प्रश्नों में जो भी उससे कंटेंट बन सकता है वहां पे गलती ना हो। बात करेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। एन एफ एस ए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक में मध्य प्रदेश को कौन सा स्थान मिला है, ठीक है। किसकी बात की जा रही? बात की जा रही एन एफ एस ए, ठीक है। इसमें कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें मिला है छठवां। डिटेल देख लेते हैं। फूड सिक्योरिटी रैंकिंग, ठीक है, मध्य प्रदेश इसमें किस स्थान पे? छठवें नंबर पे है, ठीक है। तो ये क्या हुआ है कि अभी इसके रैंकिंग जारी की गई है कि कहाँ पे जो हमारे यहाँ फूड सिक्योरिटी बिल अपने यहाँ लागू है पूरे भारतवर्ष में, ठीक है, उस पर कहाँ पे अच्छा काम किया जा रहा है। तो मध्य प्रदेश ने पूरे देश में छठवां स्थान हासिल किया है। इस सूचकांक में ओडिशा जो है सबसे टॉप पे है, ठीक है। अब ये केंद्रीय जो उपभोक्ता कार्य, खाद्य और सार्वजनिक वितरण है, ठीक है, इसमें वस्त्र वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो पीयूष गोयल थे, इन्होंने इसका पहला संस्करण जारी किया है, ठीक है, मध्य प्रदेश जिसमें छठे नंबर पे। अब इसमें क्या होगा कि जो एन एफ एस ए है, इसकी राज्य की जो सूचकांक है, इसमें उड़ीसा आठ सौ छत्तीस और उत्तर प्रदेश स्कोर के साथ दूसरे नंबर पे, आंध्र प्रदेश तीसरे स्थान पर है, ठीक है। इसकी अलग अलग कैटेगरी थी, उस पर अवार्ड दिए गए हैं। तो मध्य प्रदेश छठे नंबर पे है, पहले नंबर पे ओडिशा है, ये आपको याद रखना है। और मध्य प्रदेश का जो स्कोर था वो सात सौ छियासी का स्कोर था, सात सौ छियासी में छठे नंबर पे था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे World Travel Market Responsible Tourism India Awards. बहुत लंबा नाम है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है, आप याद रखना, क्योंकि मध्य प्रदेश का जो पर्यटन है वो आपके सभी एग्जामों के टॉपिक में एक अलग से टॉपिक है। इसका आयोजन किया जा रहा है, ये कहाँ किया जाएगा? इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर। तो इसका सही उत्तर होगा भोपाल में किया जाएगा। डिटेल देख लेते हैं।
इसका कार्यक्रम का जो होगा ये 30 अगस्त से शुरू होकर के 10 सितंबर को चलने वाला है, ठीक है। इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं ICRT, international for centre for responsible tourism. ये क्या है? ये एक नेटवर्क है जहाँ पे काफ़ी प्रबुद्ध जन होते हैं, बौद्धिक लोग होते हैं, और इसकी जो घोषणा की गई थी आईसीआरटी की, ये केप टाउन में की गई थी, ठीक है। अब होगा क्या कि इसकी स्थापना जब की गई 2002 में हेराल्ड गुडविन द्वारा पर्यटनों के गंतव्यों में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म के लिए, मतलब आप टूरिज्म, यदि टूरिस्ट वहाँ पे जा रहा है तो वहाँ पे उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उस क्षेत्र के अधिकारी को या उस राज्य को लेनी होती है, देश को लेनी होती है। उनको सब प्रकार की सुविधाएं मिले, उनके साथ लूटपाट ना हो, उनको बहुत ज़्यादा भटकना ना हो, काफ़ी उनके लिए वो जगह यूजर फ्रेंडली रहे। इन सब चीज़ों का ध्यान में रखकर कुछ गाइडलाइन बनाई गई हैं जिनको फॉलो करना होता है। अब इसके बीच बीच में क्या होते हैं, प्रोग्राम्स होते रहते हैं, ठीक है। अब इसका प्रोग्राम कहाँ होने वाला है? मध्य प्रदेश के भोपाल में होने वाला है, ठीक है। और वर्ष 2004 से क्या हुआ था, इसकी शुरुआत की गई थी इस अवार्ड। और ये अवार्ड का उद्देश्य क्या है? रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म को बढ़ावा देना है, लोगों और संस्थाओं को इस क्षेत्र में किए जा रहे अच्छे कार्यों के संबंध में जागरूक करना है, ठीक है। और ये अवार्ड 10 श्रेणियों में दिया जाता है और यह अवार्ड अब तक लंदन में डब्ल्यूटीओ में कार्यक्रम होता था, पहली बार जो है ये भारत में हो रहा है, यानी लंदन के बाहर इस प्रोग्राम का आयोजन हो रहा है, वो भी भारत में। भारत में कहाँ हो रहा है? भोपाल में हो रहा है। इसलिए ये अवार्ड काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, आप इसको याद रखेंगे। इसकी स्थापना कब हुई थी, ये किस केप टाउन घोषणा के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, आप ये याद रखोगे, ठीक है, 2002 में। और आईसीआरटी क्या है? ये एक नेटवर्क है जो इसका आयोजन करता है, ठीक है। और अभी तक कहाँ होता था? लंदन में होता था, भोपाल में ये पहली बार हो रहा है। 10 श्रेणियों में विभिन्न विभिन्न पुरस्कार दिए जाते हैं। इसका, इसकी एक जूरी होगी जो इसका चयन करेगी, उसके अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर हेराल्ड गुडविन है, जिनके, जिनके नाम से क्या कहते हैं ये इसकी, जिन्होंने इसकी स्थापना करी थी। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक 14 है, मध्य प्रदेश के किस विभाग को government sector initiative award to promote digital learning का पुरस्कार मिला है? मध्य प्रदेश शासन का एक विभाग है जिसको ये पुरस्कार दिया गया है, वो विभाग कौन सा है? स्वास्थ्य शिक्षा विभाग, तकनीकी शिक्षा विभाग, प्राथमिक शिक्षा विभाग या उच्च शिक्षा विभाग? तो इसका सही उत्तर होगा उच्च शिक्षा विभाग। मध्य प्रदेश को अभी हाल ही में यह पुरस्कार दिया गया है, उसके जो प्रमुख सचिव है दीपक सिंह, इन्होंने यह पुरस्कार को ग्रहण किया, ठीक है। इसका आयोजन कहाँ किया गया था? हैदराबाद में किया गया था। Government sector initiative award to promote digital learning. Madhya Pradesh का जो हायर एजुकेशन है, इन्होंने काफ़ी अच्छे कार्यक्रम आयोजित किए थे अभी को लॉकडाउन के टाइम पे। आयुक्त जो है उच्च शिक्षा दीपक कुमार सिंह, इनको दिया गया है, ठीक है। ये क्या हुआ है कि जो हमारे पुरस्कार राष्ट्रीय शिक्षा नीति के परिप्रेक्ष्य में डिजिटल लर्निंग के क्षेत्र में मध्य प्रदेश के जो उच्च शिक्षा विभाग है इसने अच्छा कार्य किया, उसके लिए इसको दिया गया। बात करेंगे पंद्रहवें प्रश्न की, केंद्र सरकार के कृषि एवं किसान मंत्रालय द्वारा प्रदेश का पहला डोम भोपाल में स्थापित किया जाएगा। गलती हो गई, यहाँ पे भोपाल आ गया है, वो होना था कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो आप याद रखना भोपाल में स्थापित किया जाएगा। मैं इसकी आपको एक बार डिटेल बता देता हूँ कहाँ स्थापित किया जाएगा डोम, तो भोपाल में किया जाएगा और मध्य प्रदेश की जो करोंद मंडी है वहाँ पे इसको किया जाएगा। ठीक है, मध्य ये केंद्र सरकार ने क्या है कि कृषि एवं किसान मंत्रालय द्वारा केंद्र सरकार के भोपाल में लगभग one eighty point five one lakh रुपए की लागत से एक एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डोम बनाया जा रहा है। यहाँ होना क्या है, यहाँ पे जो फूल होते हैं उनको रखा जाएगा। ठीक है, यह प्रदेश का पहला डोम है। यहाँ पे जो फूलों की खेती करते हैं किसान है उनको एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डोम के बन जाने से उनको क्या होगा, उचित दाम मिलेगा। कई बार क्या होता है फूल खराब हो जाते हैं तो उनको उसी का उसी दिन बेचना होता है और क्या होता है उनको फिर औने पौने दाम में बेचना पड़ता है, वरना ज़्यादा दिन तक वो फूल को क्या होता है स्टोर नहीं कर सकते। एक दो दिन तीन से ज़्यादा ऊपर जाएगा ही नहीं, कितना भी सींचेंगे वो सड़ने लगेगा। तो उसके लिए डोम बनाया जा रहा है ताकि उनको वाजिब दाम मिल सके, उनके साथ किसी प्रकार की धोखाधड़ी ना हो। ठीक है, और अच्छे दाम मिलेंगे तो इससे क्या होगा कि फूलों की खेती करने पे उनको क्या होगा, प्रमो थोड़ा सा वो लोग मनोवैज्ञानिक रूप से मोटिवेट होंगे। ठीक है, जैसे आप भी मोटिवेट होते हो जब आपके एग्जाम होते हैं, रिजल्ट आते हैं तो आप मोटिवेट होते हो। ठीक इसी प्रकार से किसानों को भी मोटिवेशन की आवश्यकता होती है, पर ये सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, फिर भी खेती खराब हो जाए लेकिन अपनी खेती में निरंतर लगे रहते हैं। बात करी जाएगी तो इनको और साथ में क्या होगा, बिचौलियों से मुक्त होंगे। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक 16 है, एक अभियान चलाया जा रहा है, हरित वसुंधरा अभियान। ये किस विभाग के द्वारा चलाया जा रहा है? स्वास्थ्य शिक्षा विभाग, तकनीकी शिक्षा विभाग, प्राथमिक शिक्षा विभाग या उच्च शिक्षा विभाग? तो इसका सही उत्तर होगा उच्च शिक्षा विभाग। और ये अभियान चालू किया गया उच्च शिक्षा विभाग के जो नैक्सेल है उसके द्वारा चालू किया गया है। ठीक है, हरित वसुंधरा अभियान। ठीक है, उच्च शिक्षा विभाग का जो हरित मिशन के माध्यम से इसमें वृक्ष वगैरह लगाए जाएंगे और इसकी खासियत यह है कि यह महाविद्यालय में जो प्रवेश लेंगे छात्र वो प्रथम वर्ष में लगाएंगे और जब तक उस महाविद्यालय में रहेंगे उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग की जाएगी कि उसको वृक्ष को पोषण, पानी, जल सब कुछ मिल रहा नहीं मिल रहा, वो कितना आगे तक गया, उसका सर्टिफिकेशन भी होगा। और बहुत सारे प्रोग्राम हैं इसके अंतर्गत ताकि वो वृक्ष जहां तक उसको पहुंचना है, जितना बड़ा होना चाहिए वो मेच्योर हो जाए, इतना समय ध्यान दिया जाएगा उसको, यानी फाइनल ईयर तक। लास्ट में उसमें पुरस्कृत भी किया जाएगा, उसके अंदर एक पुरस्कार की भी घोषणा की गई है। नशा मुक्त भारत अभियान में जिला श्रेणी में मध्य प्रदेश के किस जिले को प्रथम पुरस्कार मिला है? नशा मुक्त भारत अभियान चल रहा था जिसमें मध्य प्रदेश के एक जिले को प्रथम श्रेणी का पुरस्कार मिला है। रीवा, सतना, दतिया, जबलपुर, कौन सा जिला है? तो सही उत्तर होगा दतिया है, जिसने इस पर अच्छा काम किया है और उसको प्रथम श्रेणी का पुरस्कार मिला है। तो राज्य में और प्रदेश में, ठीक है, एक तो मध्य प्रदेश राज्य को भी पहली बार प्रथम श्रेणी का पुरस्कार दिया गया है और जिला श्रेणी में दतिया को दिया गया है। ठीक है, तो नशा मुक्ति भारत अभियान का सबसे अच्छा क्रियान्वयन किया गया, इसके लिए दिया गया। ये पुरस्कार कहाँ दिया गया है? चंडीगढ़ में दिया गया है और केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा एक आयोजन किया गया था ड्रग तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा सम्मेलन, वहां पर दिया गया है। पूरे देश के दो सौ बहत्तर जिलों को चिन्हित किया गया था, जिसमें से जहां पे नशे का व्यापार या ये नशे का जो कारोबार है और नशा का उपयोग ज़्यादा होता है, उसमें दतिया ने अच्छा काम किया गया। अब मेन बात, मध्य प्रदेश के कितने जिले चयनित हुए थे? तो पंद्रह जिले मध्य प्रदेश के ऐसे हैं बावन में से जहां पे नशे का बहुत ज़्यादा यूज होता है। इसमें रीवा, जबलपुर, भोपाल, छिंदवाड़ा, ग्वालियर, नीमच, इंदौर, उज्जैन, दतिया, नर्मदापुरम, मंदसौर, नरसिंहपुर, रतलाम, सागर, सतना है। ठीक है, और इस अभियान का यहाँ पर संचालन किया जा रहा है, लोगों को इसके लिए प्रेरित किया जा रहा है कि नशा ना करें या छोड़ दें। ठीक है, अब इस प्रकार ये था हमारा जुलाई माह का करंट अफेयर मध्य प्रदेश का, और हमारा जल्दी ही वीकली करंट अफेयर चालू हो जाएगा। सप्ताह भर की जो भी खबरें होंगी हम आपको उसको प्रोवाइड करेंगे। और चलते चलते मैं आपको एक प्रश्न दे के जाऊंगा, काफ़ी खबरों में भी बना रहा है ये, और आपको ये याद रखना है कि जनजाति सैला गोड़ी एक नृत्य होता है जो मुख्यतः मध्य प्रदेश के आदिवासी क्षेत्रों में किया जाता है। पारंपरिक रूप से ये किस अवसर पर किया जाता है, किस अवसर या पर्व पे, कौन सा नृत्य है? सैला गोड़ी नृत्य, सैला गेड़ी नृत्य। गेड़ी का मतलब अलग होता है, सैला का अलग होता है। मैं आपको जब अगले करंट अफेयर मिलूंगा तो इसके बारे में बहुत ही रोचक चीजें बताऊंगा। इसका अभी एक बहुत ही बड़ा हमारे मध्य प्रदेश में कार्यक्रम हुआ था, प्रधानमंत्री का जो कार्यक्रम हुआ था, वहां पे ये सैला गेड़ी जो नृत्य है ये प्रस्तुत किया गया था और काफी अच्छा लग रहा था। तो जो आपको ये पद बताना है कि यह किस अवसर पर या पर्व में इस का आयोजन किया जाता है, काफी उत्साह का कार्यक्रम होता है। ठीक है, और इस प्रकार था हमारा ये जुलाई का संपूर्ण करंट अफेयर। अगस्त के जो करंट अफेयर है उसके साथ हमारा वीकली वाला भी शुरुआत हो जाएगी। आपको यदि मध्य प्रदेश पीएससी प्री के नोट्स जिन्हें भी परचेज करने हैं, दो हज़ार बाईस का कंटेंट इसमें अपडेट कर दिया गया है, आर्थिक सर्वेक्षण, वन रिपोर्ट और भी जो चीज़ें थी सब कुछ अपडेट कर दिया गया है। तो आप दो हज़ार बाईस के नोट्स परचेज कर सकते हैं। नवंबर का कैलेंडर है, ज़्यादा समय नहीं है। इसके साथ आपको क्या कहते हैं, छः महीने का जो हमारा करंट अफेयर है वो आपको फ्री मिलेगा। और इस आप यदि डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो जो पहले तेईस सौ पंचानवे की थी, अब ये आठ सौ पंचानवे की हो गई है, आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। आप प्री और मेंस दोनों की तैयारी इसके साथ कर सकते हैं। आप प्री की पढ़ाई करिए, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करिए, वीडियो लेक्चर्स रहते हैं इसमें, लग, आपको लगभग हंड्रेड वीडियो लेक्चर मिलेंगे आप, जिसमें आपकी प्रैक्टिस करवाई जाएगी, थर्टी मिनट के ये होंगे और पीडीएफ भी इसकी मिलती है। आप ये सारी चीज़ें ज़्यादा जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। फिर हमारी आपकी मुलाकात होती वीकली करंट अफेयर के साथ। करंट अफेयर आपको कैसा लगा, आपके लिए यूजफुल है या नहीं है, या क्या सुधार है इसमें आवश्यकताएं हैं, आप हमको नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और जो प्रश्न दिया गया है उसका उत्तर आपको ज़्यादा नहीं, दो लाइन पे देना है, ठीक है। वो उत्तर आप नीचे कमेंट बॉक्स में दें, जो भी अच्छा उसका उत्तर देगा उसको Exam Gurooji की तरफ से लाइक और हार्ट दिया जाएगा।
अपना ध्यान रखिए, सभी त्योहारों को खूब इंजॉय करिए। कोरोना फिर से आ रहा है, उसका भी ध्यान रखिए, हमें लापरवाही नहीं करनी है। फिर हमारी आपकी मुलाकात होती है, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।